हलो फ्रेंज, स्वागत है आपका क्रेटिव गार्डिनिंग में आज हम पॉट में लगाएंगे सावर्थिया को और क्रासुला को ये दोनों सक्लेंट फैंबली के प्लांट होते हैं इन्हें पानी की ना के बराबर आवस सकता होती है और ये दोनों प्लांट देखने में बहुत खुबसूरत लगते हैं ये देखे, ये मेरे टी सेट के पॉट थे इनमें मैंने होल कर लिया है हम इन प्लांट को इन ही में लगाएंगे इनकी पॉटें मिक्स के लिए हमें चाहिए गार्डन सॉयल हम 40% गार्डन सॉयल लेंगे और ये 40% नदी की रेथ है हम जितनी गार्डन सॉयल लेंगे उतनी ही हम रेथ भी लेंगे दोनों की मांतरा बराबर होगी इसके बाद हम 10% वर्मी कमपोस लेंगे अब वर्मी कमपोस्ट की जगह पे कोई भी खाद ले सकते हैं जैसे गोबर की खाद है बस इसकी मांतरा बहुत कम होनी चाहिए क्योंकि इन प्लांट्स को खाद की नीट बहुत कम होती है और हम अब लेंगे 10% कोको पीट इन प्लांट्स को पानी के आवसिकता बहुत कम होती है इसलिए वेल ड्रेंट स्वाइल बनाएंगे पर इसमें हलका सा मौशर है इसलिए इसमें 10% हम लोग कोको पीट मलाएंगे ये देखे फ्रेंट्स अब हमारी पॉटी मिक्स रेडी है पॉट में हमने ड्रेनेज होल बना दिया है अब इन पॉट्स में हम प्लांट्स को लगाएंगे ये देखे फ्रेंट्स अब इस ड्रेनेज होल के ऊपर हमें छोटा सा हीटे का टोड़ा रखेंगे ताकि हमारा ड्रेनेज होल ब्लॉप ना हो और अब हम इसमें ये स्वाइल भरेंगे पॉट को हम थोड़ा खाली रखेंगे क्योंकि प्लांट के साथ भी कुछ मिट्टी है इसमें अब हम इसको इस तरह प्लेस करके थोड़ा सा प्रेस कर देंगे और बाकी जगे में भी इस स्वाइल को भर देंगे ये देखें फ्रेंट्स ये अब हमारा प्लांट रेड़ी है चलिए अब लगाते हैं हम क्रासुला को इस पॉट में भी हम वैसे ही इटे का टूड़ा रख लेंगे और इस पॉटी मिक्स को इसमें भर देंगे इसके बाद हम उंगली से एक गड़ा करके उसमें इस प्लांट को लगा देंगे इसको हमने कटिंग से तैयार किया है फ्रेंट्स अब इसमें हम उपर तक इस पॉटी मिक्स को भर देंगे भर के अच्छे से प्रेस कर देंगे अब इसके बाद इसको डेकोरेट करने के लिए हम यूज करेंगे रेड स्टोन्स का ये छोटे बड़ी मेरी पास कुछ रेड स्टोन्स थे इनको हम इस तरह से इसमें लगा देंगे और ये देखिए हमारा पॉट तयार हो गया है चलिए अब चेक करते हैं कि इसकी स्वाइल वैल ट्रेंड है की नहीं हम इसमें पानी देंगे पानी देने के बाद देखिए फ्रेंट्स इस पॉट में पानी तुरंथ ही नीचे से निकलने लगा है मतलब कि हमारी स्वाइल वैल ट्रेंड है और चलिए अब चेक करते हैं हावर्थिया में ये देखिए फ्रेंट्स पानी नीचे निकल रहा है मतलब हमारी पॉट्टी मिक्स बिल्कुल सुटेबल है इन प्लांट्स के लिए उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो को लाइक कीजी फैमिली फ्रेंट्स के साथ शेयर कीजी और मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजी